Hello my friends, welcome to my channel gardeningathome। और देखिए हमारे गार्डन का न्यू सेटअप और साथ ही में हमारे विंटर प्लांट्स की ग्रोथ भी बहुत ही अच्छी हो गई है। हमारे मैरीगोल्ड्स ब्लूम करने लगे हैं और देखिए हमारी जो ये गुलदाउदियाँ हैं ये भी काफ़ी अब बुश बुशी हो गई हैं धीरे धीरे। तो बिल्कुल इनकी पिंचिंग बीच बीच में हम कर रहे हैं। और अगर आप भी इस तरीके से अपने गार्डन को खूबसूरत बनाना चाहते हैं आगे आने वाले विंटर्स के लिए, तो इसके लिए हमें तैयारियों में करना होगा सीडलिंग। तो फटाफट से चलिए देख लेते हैं, अगर आप भी घर पे सीडलिंग करते हैं तो कैसे करना है, क्या है सही तरीका अपने विंटर प्लांट्स की सीडलिंग का और अपने गार्डन को और भी खूबसूरत बनाने का। तो चलिए कैसे सॉइल मिक्स बनाना है आपको सीडलिंग के लिए, ये मैंने ऑलरेडी वीडियो शेयर किया हुआ है। अब आगे के प्रोसेस पे चलते हैं। तो देखिए ये है हमारा सॉइल जो मैंने आप लोगों से शेयर किया हुआ है। मैंने अपने ट्रेज़ में इनको भर लिया है। अब इसमें हम वाटरिंग कर देंगे अच्छे से ताकि ये वेट हो जाए पूरा नीचे तक, क्योंकि बीज डालने के बाद बहुत ज़्यादा पानी आप ऊपर से नहीं डाल पाएंगे। तो इन सभी को मैंने गीला कर लिया है अच्छे से और अब हम अपने इन प्लांट्स की सीडलिंग करेंगे। तो अभी जो आपने मैरीगोल्ड देखे ना, वो सीड्स जो है वो मैंने सितंबर में लगाए थे, जो अब फ्लावरिंग दे रहे हैं। और अब जो हम बीज लगाएंगे वो आगे आने वाले नवंबर दिसंबर में हमें फ्लावरिंग देंगे। इसके साथ हमें फंगिसाइड पाउडर भी चाहिए सीड्स के साथ। तो सबसे पहले हम अपने ये वैनिला वाले मैरीगोल्ड लगा के आपसे शेयर करती हूँ कि कैसे लगाना है। सॉइल को मैंने बिल्कुल गीला कर रखा है, इस बात का ध्यान रखिएगा कि बिल्कुल सॉइल आप अपना गीला करके रखिएगा। तो हाथ में आप निकाल लीजिए जो भी सीड्स हैं। और देखिए बहुत ज़्यादा क्वांटिटी तो नहीं है क्योंकि काफ़ी महंगे सीड्स आते हैं हमारे वैनिला वाले मैरीगोल्ड की। तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा फंगिसाइड पाउडर ताकि कोई भी फंगस हमारे सीड्स में ना हो। तो इस तरीके से डालने के बाद हम इसको स्प्रिंकल कर देंगे बिल्कुल इवनली चारों ओर से। और इसको स्प्रिंकल करने के बाद हम इसमें डाल देंगे कोकोपीट, जो मिक्सचर हमने बनाया हुआ था ना कोकोपीट और सैंड वगैरह का अपने सीड्स को ग्रो करने के लिए, वही हम ऊपर से अगेन डाल देंगे। और साथ में हल्की हल्की इसमें इसमें वाटरिंग कर देंगे। थोड़ा थोड़ा सा आपको स्प्रेयर की हेल्प से बस छिड़काव करना है, बहुत ज़्यादा पानी अब आपको नहीं डालना है क्योंकि ऑलरेडी हमने पानी इसमें दिया हुआ है। बस हल्का सा सीड इसको हम वेट कर देंगे और इसको हमें ढक के रखना है, बिल्कुल इसे कवर करके रखना है। और इसमें मैंने टैग भी लगा दिया है, तो इस तरीके से आपको पता चलता रहेगा कि आपने कौन-कौन से सीड्स किस ट्रे में लगाए हैं। तो टैगिंग करना मत भूलिएगा, नहीं तो जनरेशन के बाद आपको बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं रहेगा कि आपने कौन से प्लांट की सीडलिंग की है। चलिए अब कुछ बारीक वाले सीड्स आपसे शेयर कर लेती हूँ। बिल्कुल पिटूनिया जो है आपके हमेशा क्वेश्चन रहते हैं कि पिटूनिया के सीड्स आपके ख़राब हो जाते हैं, जनरेट नहीं होते हैं, तो इनका सही मेथड क्या है, चलिए देखिए। और देखिए इनके सीड्स जो हैं बहुत ही बारीक होते हैं, तो जिस ट्रे में आपको लगाना है ना आप वहीं पे खोलिए, क्योंकि बिल्कुल खोलते समय भी सीड्स जो हैं वो बिल्कुल गिर जाते हैं, इतने बारीक सीड्स होते हैं ना। तो देखिए इसी रैपर में ही मैं थोड़ा सा फंगिसाइड डाल दे रही हूँ, क्योंकि बहुत ही बारीक सीड्स हैं, और इसी में हम मिला लेंगे। और उसके बाद धीरे धीरे से इसको स्प्रिंकल करेंगे बहुत ही आहिस्ता से, क्योंकि बहुत ही बारीक सीड्स हैं, बिल्कुल एकदम रेत के जैसे। तो ध्यान रख के आपको इसको स्प्रिंकल करना है बहुत ही एकदम आराम से। और इसके ऊपर हम सॉइल जो है वो नहीं डालेंगे, क्योंकि ये बिल्कुल बारीक सीड्स हैं। तो बारीक सीड्स जब भी आप ग्रो करें तो उसमें ऊपर से आप सॉइल अवॉइड करिए। अगर आप थोड़ा सा डालना चाहते हैं तो हल्का सा एकदम स्प्रिंकल कर दीजिए, अदरवाइज़ आप इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए, क्योंकि एकदम बारीक सीड्स हैं। और ऊपर से पानी भी एकदम हल्का सा ही इसमें आप ऐड करिएगा। तो देखिए मेरे पास दो तरीके के पिटूनिया के सीड्स थे, तो एक ही ट्रे में मैं दोनों ही लगा ले रही हूँ। तो ये बहुत ही ज़्यादा बारीक सीड्स होते हैं, तो आप इस तरीके से अगर हाथ में भी निकाल रहे हैं तो बहुत ही ध्यान से निकालिए। और अगेन इसमें हम फंगिसाइड पाउडर ही ऐड करेंगे और इसके बाद इसको कर देंगे स्प्रिंकल अदर साइड में। एक साइड में मैंने वो वाला किया था, एक साइड में मैंने ये दूसरा वाला कर दिया है। अब इसको भी हम कवर करके रख देंगे। देखिए इस तरीके से मैंने पहले बिल्कुल न्यूज़पेपर से कवर किया है और उसके बाद मैंने इसको एक स्टैंड पे रखा हुआ है और पॉलीथिन से मैंने अपने सारे सीडलिंग ट्रे को इस तरीके से कवर कर दिया है। और चार पाँच दिन तक ये बिल्कुल इसी में रहेंगे और मैं इनको नहीं खोलूँगी, क्योंकि इसमें वाटरिंग भी मैंने एनफ कर दी है। और बिल्कुल इसको मैंने इस तरीके से अपने सारे ट्रीज़ को देखिए ढक के रख दिया है सीडलिंग करने के बाद, कि ये आराम से जर्मिनेट हो जाएं। और बिल्कुल चार पाँच दिन बाद हम इनको खोल के देखेंगे। जिस जिस प्लांट में प्लांट्स की ग्रोथ हो गई होगी तो उसको हमको खोल के रख देना है और हल्की हल्की सी इनको धूप भी देनी है। तो हल्का हल्का सा आप इनको वाटरिंग भी करिए। तो इसी तरीके से
अपनी सीड्स को ग्रो करिए, उन्हें हेल्दी रखिए और चार से पाँच पत्तियों के आने के बाद आप उन्हें ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आप लोग भी अपने wintergarden की तैयारियों में जुटे होंगे और अपने wintergarden को खूबसूरत बनाएंगे। तो चलिए इसी के साथ आप लोगों से लेती हूँ विदा, फिर मिलूंगी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक।